कि आना में बटावका? रुपान जैन दाखे ने में वादे वो? सिरसा तो अमर के आप इंद आप इंद इंद? 12 यह तो बारा साल इंद आपने तपस्या किये, किस तरह के इस पीन असाब करभा? यह हमारे गुरु महराज्या है, उनकी परेणना से हो है क्या पॉष्पस्षान आपने किया यह सिरफ पानी नहीं होता है इसरफ सुर्य उद्य निवकार्सी आने के बाद या एक पैर के बाद और सुर्य असने से पहले-पहले आठ दिन आपने ऐसी गिया हां जी तो कोई कितावर बगर आई या कुछ मेसूश नहीं नहीं हां जी हां जी तो सारे एक्जाम बड़ी अजिक के लिए हां जी अब बड़ा परिवार में कोफोन है दादू चाचु चाची मुम्मा पापा और मैं और मेरी बहने छोटी वो कहते थे कि बड़ी आया है हां जी हां जी परिवार ने की तपस्या है नहीं हां जी पहले बार की आप हैं जी बहुत अनंद आया हां आपके और बच्चे भी करते हैं हां जी करते हैं माईर हां जी हां जी हां जी माईर मेरा दोस्त है उसने की थी उसको देखके मेरे अंदर भी बाव आई कि मैं भी करूँ और कुछ घरवालों की तरफ से और महराजी साब की तरफ से भी आई किया नाम सौरवाज जी क्या कुछ करना चाहेंगे आपके बारा साथ किरेंगे हैं हमें बहुत खुशी है हमारे गुरू महरा जाएं हुए उनकी प्रेणना से हमें इनको शिक्षामिलती है कि वर्त किया है इसने अठाई की है हमारे जैंदर में ये सबसे महत्पुन तियार इसके उपलक्ष में इसकी बाव उठे और इसने पूरी तपस्या का क्या कि मैंने करनी है तो आठ दिनों के इंदर किस तरग एक्स्वें पेटे करना बहुत अच्छा रहा है उसने पूरा अपना मनोबल बनाए रखा और इसके एक्जाम भी थे फिर मैंने इसको बोला गी मैंने का देख ले क्याता नहीं मैं करूंगा पर इसने किया अच्छा है हमें खुशी है और पूरे परिवार का सेयोगर आए इसके पड़ाइदी बढ़ी है नंसे तपस्या पूरी करिए इसने संदीब जैन मैं यह कहना चाहिए कि छोटे बच्चे के लिए बड़े होसलियाली बात है कि इसने प्रेयर ना ली गुरुमासार से प्रेयर ना ली और इसकी अंदर ऐसा जोशाया कि इसने यह आठ दिन तपस्या गी और जैन जो हमारे परंपरा है जैन समाल की जो हमारी सब्सक्राफ़ से कजिनी जाती है इसके बराबर मतली कें तो कहीं पर भी निया क्योंकि ہ们 देखते हैं सनातन केंदर एक टाइम खाने की लिए मिल जाता है लेकिन जैन समाल की अंदर तपस्याियाली इस्के अंदर खाना तो बिल्कोल वर्जित है छिरफ पाणी पीना सिरफ दरम पानी वो भी सूरिया उद्या के बाग और सूरिया आथ से पहले तो इस बच्चे का मैं तो बहुत होतला मानता हूँ कि इतनी चोटी उमर की अंदर इतनी बड़ी तपस्यागी इस वार हमारे लगबग 20 लेडिस और जैंट्स जो ये तपस्याग अब तक पूरी कर चुके हैं और इस से पहले पिछले साल इसी की उमर का एक बच्चा था उसने भी ये तपस्यागी उसी से इसने प्रेगना लेकर इस वार इसका मन बना चत्रमास के अंदर तपस्यागी आत लगविक जो हमारे करम हैं जो भी हमने कोई बुरे करम की हैं उसको काटने का ये सबसे अच्छा माद्यम है तपस्या और बगवान मावीर स्वामी ने यही का है कि अगर कोई भी हमने बुरे करम की हैं तपस्या के द्वारा ही काट सकते हैं और उनको काटने का कोई जरिया यह अपनी के ऊपर आठाइए आठ दिन की इससे कम अगर किसी का समर्थ तो वह उसको आप निन की तपस्या आती ए और कई की तो हमारे समाज के ऐसे खोनहार बलगे व्यक्तित्व हैं जिन्होंने एक-एक महिने की तपस्या की हुई है तो सब इस तपस्या के अंदर जलका सेवन टिक्ने सी टिक्ने समय के पीशना होता है वो कोई टाइम नहीं होता उसका ठीना वो अपनी शरीर के समर्थ के मताबिक है जब भी एक वार दो वार तीन वार पानी जब भी मलगे चाहे वो पी सकता है सूरे होगने के बाद और सूरे आस्ते पहले पहले इसी के अंदर सूरे आस्तोंने के बाद अगर दोई की जरूरत है वो भी नहीं लिए जाती